दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों Margdarshan Current Affairs के अंतर्गत आज की वीडियो में प्रस्तुत है खेल खिलाड़ी से संबंधित महत्वपूर्ण करेंट अफेयर्स, जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं जैसे समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, allahabad highcourt RO ARO, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित विभिन्न परीक्षाओं और बैंक, एसएससी, रेलवे आदि के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो, खेल खिलाड़ी से संबंधित महत्वपूर्ण करेंट अफेयर्स। दोस्तों देखिए, आज की वीडियो का जो पहला प्रश्न है, दुबई में 14 नवंबर 2021 को संपन्न सातवें आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप का खिताब किस देश ने पहली बार जीता है? तो ये दोस्तों ऑस्ट्रेलिया ने जीता है टी ट्वेंटी विश्व कप का खिताब, और ऑस्ट्रेलिया ने ये खिताब यानी टी ट्वेंटी विश्व कप खिताब पहली बार जीता है। अगला प्रश्न है, हाल में संपन्न टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 के दौरान सबसे कम उम्र के सबसे तेज 400 टी ट्वेंटी विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं? तो ये हैं राशिद खान, जो कि अफगानिस्तान के बॉलर हैं। अगला प्रश्न है, राहुल द्रविड़ की जगह किसे बीसीसीआई ने 14 नवंबर 2021 को राष्ट्रीय क्रिकेट अकादमी यानी एनसीए का नया प्रमुख नियुक्त किया है? तो पूर्व बल्लेबाज वीवीएस लक्ष्मण को राष्ट्रीय क्रिकेट अकादमी का नया प्रमुख नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, विराट कोहली की जगह किसे बीसीसीआई ने 9 नवंबर 2021 को भारतीय टी ट्वेंटी टीम का नया कप्तान बनाया है? तो रोहित शर्मा को टी ट्वेंटी टीम का नया कप्तान बनाया गया है। अगला प्रश्न है, पुरुषों की फ्रेंचाइजी क्रिकेट में पहली बार किसे महिला कोच के रूप में नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों महिला कोच के रूप में सारा टेलर को नियुक्त किया गया है पुरुषों की फ्रेंचाइजी क्रिकेट में। अगला प्रश्न है, नवंबर 2021 के पहले सप्ताह में ऑस्ट्रेलिया के बिग बैश लीग के लिए साइन अप करने वाले पहले भारतीय पुरुष क्रिकेटर कौन बने हैं? तो ये उन्मुक्त चंद हैं, जो कि ऑस्ट्रेलिया के बिग बैश लीग के लिए पहले भारतीय पुरुष क्रिकेटर हैं जो उसको साइन किए हैं। अगला प्रश्न है, वह महिला क्रिकेटर जिसे वर्ष 2021 के लिए भारत के सर्वोच्च खेल पुरस्कार मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, तो ये हैं मिताली राज, जो कि भारत की महत्वपूर्ण महिला क्रिकेटर हैं। अगला प्रश्न है, नवंबर 2021 के पहले सप्ताह में बीसीसीआई द्वारा किस पूर्व भारतीय क्रिकेटर को दो वर्षीय कार्यकाल के लिए भारतीय क्रिकेट टीम यानी पुरुष का नया कोच नियुक्त किया गया है? तो राहुल द्रविड़ को भारतीय क्रिकेट टीम का नया कोच नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 के दौरान वेस्टइंडीज के किस क्रिकेटर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो ये हैं Dwayne Bravo. Dwayne Bravo West Indies के क्रिकेटर हैं जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, अक्टूबर 2021 के लिए किन दो खिलाड़ियों को 9 नवंबर 2021 को क्रमशः आईसीसी प्लेयर ऑफ मंथ महिला और पुरुष घोषित किया गया है? तो दोस्तों देखिए, नवंबर अक्टूबर 2021 के लिए महिला खिलाड़ी आयरलैंड की लारा डेलानी और पुरुष खिलाड़ी पाकिस्तान के आसिफ अली को ICC player of the month घोषित किया गया है। अगला प्रश्न है, नवंबर 2021 में भारत के बहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बनने वाले खिलाड़ी कौन हैं? तो कोलकाता के मित्राभ गुहा। दोस्तों मित्राभ गुहा जो कि कोलकाता के हैं और ये नवंबर 2021 में भारत के बहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर खिलाड़ी बने हैं। अगला प्रश्न है, games 24 into seven fantasy cricket platform My Eleven Circle ने किस क्रिकेट खिलाड़ी को नवंबर 2021 में अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो मोहम्मद सिराज को। और टोक्यो ओलंपिक 2020 की पदक विजेता भारतीय टीम के किस सदस्य ने हाल में अंतर्राष्ट्रीय हॉकी से संन्यास की घोषणा की है? तो रुपिंदर पाल सिंह ने। दोस्तों रुपिंदर पाल सिंह ने अंतर्राष्ट्रीय हॉकी से संन्यास की घोषणा की है। अगला प्रश्न है, भारतीय भारोत्तोलन महासंघ के अध्यक्ष के रूप में हाल में किसे नियुक्त किया गया है? तो सहदेव यादव को। और अगला प्रश्न है दोस्तों, चेन्नई सुपर किंग्स ने आईपीएल 2021 के फाइनल में कोलकाता नाइट राइडर्स को पराजित कर आईपीएल के चौदहवें संस्करण का खिताब जीता है और इस खिताब के साथ सीएसके ने कुल कितनी बार ये खिताब जीता है? तो दोस्तों चेन्नई सुपर किंग्स ने कुल चौथी बार ये खिताब जीता है। अगला प्रश्न है, सितंबर 2021 के लिए ICC player of the month किसे चुना गया है? तो नेपाल के स्पिनर संदीप लामिचाने पुरुष और इंग्लैंड की कप्तान हीथर नाइट महिला को ICC player of the month चुना गया है सितंबर 2021 के लिए। अगला प्रश्न है दोस्तों, अक्टूबर 2021 में कौन भारत की 21वीं महिला ग्रैंड मास्टर बनी है? तो दिव्या देशमुख। और आईपीएल 2021 में किस गेंदबाज को सर्वाधिक 32 विकेट लेने के कारण पर्पल कैप प्रदान किया गया है? तो ये हैं दोस्तों हर्षल पटेल आरसीबी के। आरसीबी के हर्षल रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के हर्षल पटेल को दोस्तों 32 विकेट लेने के नाते आईपीएल में पर्पल कैप दिया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत में होने वाले 2022 अंडर 17 महिला फुटबॉल विश्व कप के शुभंकर का हाल में अनावरण किया गया है, इसका नाम क्या है? दोस्तों जो है महिला अंडर 17 महिला फुटबॉल विश्व कप के शुभंकर का नाम इभा है और इभा एक एशियाई शेरनी है जो महिला सशक्तिकरण का प्रतिनिधित्व करती है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल में विश्व चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान कौन है? तो ये हैं अंशु मलिक। और अक्टूबर 2021 में किस भारतीय क्रिकेट एसोसिएशन ने दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट बल्ले का अनावरण किया है? तो हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन ने। अगला प्रश्न है दोस्तों, German sport wear brand Adidas ने अक्टूबर 2002 में, अक्टूबर 2021 में किस, अक्टूबर 2020 में दोस्तों किस बॉलीवुड अभिनेत्री को महिला खेलों के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो एडिडास की ब्रांड एम्बेसडर दोस्तों दीपिका पादुकोण को बनाया गया है। भारतीय खेल प्राधिकरण यानी स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने हाल में किसे टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम यानी टॉप्स का मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है? तो पी के गर्ग को। और अगला प्रश्न है दोस्तों, 25 अक्टूबर 2021 को किन दो नई फ्रेंचाइजी को आईपीएल यानी इंडियन प्रीमियर लीग का हिस्सा बनाया गया है? तो लखनऊ और अहमदाबाद की दो नई फ्रेंचाइजी को आईपीएल का हिस्सा बनाया गया है। अगला प्रश्न है, अक्टूबर 2021 में किन दो भारतीय क्रिकेटरों को इंग्लैंड के मेलबोर्न क्रिकेट क्लब यानी एमसीसी का आजीवन सदस्य बनाया गया है? हरभजन सिंह और जवागल श्रीनाथ को। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल में पूर्वोत्तर के किस राज्य को छप्पनवीं राष्ट्रीय क्रॉस कंट्री चैंपियनशिप 2022 की मेजबानी सौंपी गई है? तो नागालैंड को। और अक्टूबर 2021 में जारी फीफा रैंकिंग 2021 में भारत की फुटबॉल टीम को कौन सी रैंक प्रदान की गई है? तो ये एक सौ छवीं रैंक ए वन जीरो सिक्स रैंक जो है प्रदान की गई है फीफा रैंकिंग 2021 में भारत की टीम को। अगला प्रश्न है, अगस्त सितंबर 2021 में इंग्लैंड के साथ खेली गई टेस्ट मैच श्रृंखला में किस भारतीय तेज गेंदबाज ने सबसे तेज 100 विकेट लेने का भारतीय रिकॉर्ड बनाया? तो ये हैं जसप्रीत बुमराह। अगला प्रश्न है, अगस्त माह 2021 के लिए किसे ICC player of the month चुना गया है? तो अगस्त के लिए पुरुष में जो रूट इंग्लैंड के प्लेयर और महिला में एमियर रिचर्डसन जो आयरलैंड के क्रिकेटर हैं, उनको दोस्तों अगस्त माह के लिए ICC player of the month चुना गया था। अगला प्रश्न है, टोक्यो ओलंपिक 2020 में अपनी टीम भेजने में विफल रहने वाला वह देश जिस पर अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने वर्ष 2022 तक प्रतिबंध लगा दिया है, तो उत्तर कोरिया पर। और सितंबर 2021 में किस पूर्व ओलंपिक निशानेबाज को एशिया ओलंपिक परिषद यानी ओसीए का कार्यवाहक अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? दोस्तों राणा रणधीर सिंह को। अगला प्रश्न है, श्रीलंका के वह तेज गेंदबाज जिन्होंने 14 सितंबर 2021 को क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा कर दी है, तो लसिथ मलिंगा ने। और भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली ने 16 सितंबर 2021 को क्रिकेट के जिस फॉर्मेट की कप्तानी छोड़ने की घोषणा की, तो ये टी ट्वेंटी की कप्तानी छोड़ने की घोषणा विराट कोहली ने की है। अगला प्रश्न है, सुप्रीम कोर्ट की वह पूर्व न्यायाधीश जिन्हें हाल में एक वर्ष की अवधि के लिए दिल्ली और जिला क्रिकेट संघ का लोकपाल और नैतिकता अधिकारी नियुक्त किया गया है, तो दोस्तों ये हैं न्यायमूर्ति इंदु मल्होत्रा को।
अगला प्रश्न है, वह भारतीय खिलाड़ी जो इंस्टाग्राम पर 150 मिलियन फॉलोअर्स के साथ पहला एशियाई सेलिब्रिटी बन गया है, तो विराट कोहली। और जापानी खेल उपकरण कंपनी ASICS ने हाल में किस भारतीय स्क्वैश खिलाड़ी को अपना ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया है? तो जोशना चिनप्पा को। और दोस्तों, वैश्विक वेलनेस ब्रांड हाइपरिस ने हाल में किस भारतीय क्रिकेटर को अपना एथलीट इन्वेस्टर और ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो विराट कोहली को। अगला प्रश्न है, सितंबर 2021 में भारत के सत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने थे? तो आर राजा ऋत्विक। आर राजा ऋत्विक भारत के सत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बने थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, वह भारतीय हॉकी खिलाड़ी जिसे केरल एडवेंचर टूरिज्म का ब्रांड एम्बेसडर सितंबर दो अगस्त 2021 में नियुक्त किया गया है, तो ये पी आर श्रीजेश हैं। और हाल में किस राज्य सरकार ने आगामी 10 वर्षों के लिए भारतीय हॉकी टीमों महिला और पुरुष को प्रायोजित करने की घोषणा की है? तो ओडिशा राज्य सरकार ने दोस्तों आगामी 10 वर्षों तक भारतीय हॉकी टीमों महिला और पुरुष को प्रायोजित करने की घोषणा की है। अगला प्रश्न है, टोक्यो ओलंपिक 2020 में सिल्वर पदक विजेता मीराबाई चानू को हाल में किस कंपनी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो एमवे इंडिया ने। और अर्जेंटीना के फुटबॉल खिलाड़ी लियोनेल मेसी ने 21 वर्षों बाद बार्सिलोना फुटबॉल क्लब को छोड़कर अगस्त 2021 में किस नए क्लब के साथ अनुबंध किया है? तो ये हैं पेरिस सेंट जर्मेन जो है, इसके साथ लियोनेल मेसी ने बार्सिलोना फुटबॉल क्लब छोड़कर अनुबंध किया है। अगला प्रश्न है, टोक्यो ओलंपिक 2020 खेलों में सर्वाधिक सात पदक, चार स्वर्ण और तीन कांस्य जीतने वाले खिलाड़ी कौन बनी? तो ऑस्ट्रेलिया की एम्मा मैक्योन, जो कि तैराकी में इन्होंने व्यक्तिगत स्पर्धा में चार स्वर्ण और तीन कांस्य जीता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किस प्रतिष्ठित खेल पुरस्कार का नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है? तो दोस्तों, भारत में खेलों के सर्वोच्च पुरस्कार राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है। अगला प्रश्न है, टोक्यो ओलंपिक रजत पदक विजेता मीराबाई चानू को हाल में खेल उत्पाद बनाने वाली कंपनी एडिडास ने अपने किस अभियान का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो स्टे इन प्ले। अगला प्रश्न है, आईसीसी यानी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद की आयोजित अठहत्तरवीं वार्षिक आम बैठक में किन दो देशों को किन दोषों देशों को सदस्य के रूप में शामिल किया गया है? तो मंगोलिया, तजाकिस्तान और स्विट्जरलैंड को दोस्तों आईसीसी के नए सदस्य के रूप में शामिल किया गया है।
अगला प्रश्न है, टोक्यो पैरा ओलंपिक में महिलाओं की 10 metre air rifle standing H S one event में स्वर्ण और 50 metre rifle three position S H one प्रतिस्पर्धा में कांस्य जीतने वाली, दो पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला खिलाड़ी कौन है? तो ये अवनी लेखरा हैं, जिन्होंने शूटिंग में यह उपलब्धि हासिल की है। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध हॉकी खिलाड़ी वंदना कटारिया को किस राज्य ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो उत्तराखंड राज्य ने। और आईसीसी टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2021 का प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट किसे घोषित किया गया है? तो दोस्तों डेविड वार्नर को, जो कि ऑस्ट्रेलिया के रहे, आईसीसी टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2021 का प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट घोषित किया गया। अगला प्रश्न है, भारतीय कुश्ती महासंघ ने 31 अगस्त 2021 को किसके सहयोग से quest for gold at Paris Olympic 2024 कार्यक्रम की शुरुआत की है? तो टाटा मोटर्स के सहयोग से। और महिला हॉकी टीम की कप्तान रानी रामपाल और क्रिकेटर स्मृति मंधाना को किस बैंक ने 5 सितंबर 2021 को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो दोस्तों इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक ने भारतीय हॉकी टीम की महिला हॉकी टीम की कप्तान रानी रामपाल और स्मृति मंधाना जो कि क्रिकेटर हैं, इनको अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। अगला प्रश्न है, हाल में किस लाइफ इंश्योरेंस कंपनी ने भारतीय एथलीट टोक्यो ओलंपिक के स्वर्ण पदक विजेता नीरज चोपड़ा को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो ये है टाटा ए आई ए ने। अगला प्रश्न है, भारत की पहली शारीरिक राष्ट्रीय योगासन चैंपियनशिप का आयोजन 11 से 13 नवंबर 2021 के बीच कहां पर किया गया? तो भुवनेश्वर ओडिशा में शारीरिक राष्ट्रीय योगासन चैंपियनशिप का आयोजन किया गया था। अगला प्रश्न है, टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत कुल सात पदक यानी एक स्वर्ण, दो रजत और चार कांस्य जीतकर पदक तालिका में किस स्थान पर था? तो भारत टोक्यो ओलंपिक में दोस्तों एक स्वर्ण, दो रजत और चार कांस्य जीतकर अड़तालीसवें स्थान पर था। अगला प्रश्न है, टोक्यो ओलंपिक खेलों में सर्वाधिक पांच स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ी कौन थे? तो ये अमेरिकी तैराक कैलेब ड्रेसल जो हैं, ये ओलंपिक खेलों में सर्वाधिक पांच स्वर्ण जीतने वाले खिलाड़ी बने थे। अगला प्रश्न है, 24 अगस्त से 5 सितंबर 2021 तक आयोजित टोक्यो पैरालंपिक खेलों में भारत का अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करते हुए कुल 19 पदक, जिनमें पांच स्वर्ण, आठ रजत और छह कांस्य रहा, पदक तालिका में किस स्थान पर था? तो ये चौबीसवें स्थान पर था। अगला प्रश्न है, फरवरी 2022 में चीन में प्रस्तावित शीतकालीन ओलंपिक खेलों का आधिकारिक आदर्श वाक्य हाल में क्या था? तो together for a shared future, ये दोस्तों चीन में प्रस्तावित शीतकालीन खेलों का आधिकारिक आदर्श वाक्य रहा है। एक बार फिर से जान लीजिए, together for a shared future.
अगला प्रश्न है, वह भारतीय महिला तीरंदाज जिन्होंने जून 2021 में पेरिस में संपन्न तीरंदाजी विश्व कप के दौरान एक ही दिन में तीन स्वर्ण पदक, महिला रिकर्व व्यक्तिगत, टीम और मिश्रित जोड़ी स्पर्धा जीतकर नया विश्व रिकॉर्ड कायम किया है, तो दीपिका कुमारी ने। और अगला प्रश्न है दोस्तों, 18 से 23 जून 2021 तक इंग्लैंड के साउथहैम्पटन के एसेज बाउल स्टेडियम में खेला गया पहला आईसीसी टेस्ट चैंपियनशिप 2021 का खिताब भारत को 8 विकेट से पराजित कर किस देश ने जीता? तो न्यूजीलैंड ने। और देखिए 2019 से 2021 के बीच खेले गए पहले आईसीसी टेस्ट चैंपियनशिप का प्लेयर ऑफ द सीरीज किस खिलाड़ी को चुना गया? केन विलियमसन, जो कि न्यूजीलैंड के प्लेयर हैं। अगला प्रश्न है दो, दोस्तों, टोक्यो ओलंपिक में हिस्सा लेने वाले दुनिया के पहले ट्रांसजेंडर एथलीट कौन थे? तो ये वेट लिफ्टर लारेल हबर्ड, जो कि न्यूजीलैंड के प्लेयर रहे। अगला प्रश्न है, फीफा काउंसिल ने 21 मई 2021 को वर्ष 2022 में होने वाले फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप की मेजबानी किसे सौंपी है? तो दोस्तों फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप जो है भारत में आयोजित होना है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कोरोना के कारण टी ट्वेंटी विश्व कप का आयोजन 17 अक्टूबर से 14 नवंबर 2021 के बीच भारत की जगह किस अन्य स्थान पर किया गया? तो ये यूएई और ओमान में किया गया था टी ट्वेंटी विश्व कप का आयोजन। और अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने मई 2021 में हॉकी इंडिया को देश में खेल में वृद्धि और विकास में योगदान के लिए किस प्रतिष्ठित पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये एटियन ग्लीचच अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न है, 23 जून 2021 को मनाए गए अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस का इस वर्ष का विषय क्या था? तो ये था stay healthy, stay strong, stay active and the Olympic day workout on twenty third June. अगला प्रश्न और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ यानी ए आई बी ए की कोच समिति के सदस्य के रूप में जून 2021 में नियुक्त होने वाली देश की पहली भारतीय महिला कौन है? तो डॉक्टर तडांग मीनू। दोस्तों डॉक्टर तडांग मीनू ये अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ की कोच समिति के सदस्य के रूप में नियुक्त होने वाली देश की पहली भारतीय महिला बनी है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो खेल खिलाड़ियों से संबंधित महत्वपूर्ण करेंट अफेयर्स, जो आपके आगामी परीक्षाओं के समसामयिक घटनाक्रम के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।